jantakaaaina में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे mumbai में, महाराष्ट्र में पूरी तरह से lockdown हो चुका है। mumbai को देश की आर्थिक राजधानी कहा जाता है और यहाँ पर पूरे देश का mazdoor, कामगार, ये सारे लोग रहते हैं और lockdown की वजह से फिर से एक बार ये mazdoor देश के अलग-अलग राज्यों में वापस जाने लगे हैं। अब उनको वापस से रोज़ी रोटी का संकट आ गया है। ये सिर्फ महाराष्ट्र के बाहर के कामगारों का ही नहीं, mumbai में 5000 डब्बे वाले रोज़ ताज़ा भोजन अलग-अलग कार्यालयों में 2 लाख लोगों तक पहुंचाते थे। अभी जब से कोरोना लगा है, एक साल से उनका पूरा व्यवसाय पूरी तरह से ठप हो गया है। अभी जब lockdown में थोड़ी छूट मिली थी, 500 ऑफिस में उनके डब्बे पहुंचाने का काम शुरू था, अभी लेकिन वो भी बंद हो गया है। ये पाँच, पाँच हज़ार लोग पूरी तरह से बेरोज़गार हो गए हैं। कोई तो हमाली का काम कर रहा है, कोई सिक्योरिटी गार्ड का, चौकीदार का काम कर रहा है। ये लोग जो पहले 15 से 18 हज़ार कमाते थे, अब 8 से 10 हज़ार कमाना भी इनका मुश्किल हो गया है। बच्चे पढ़ रहे थे इसलिए वो कुछ दिन mumbai में रुके थे, अब तो अधिकतर लोगों गांव चले गए हैं। यही हालत पूरे mumbai में सभी लोगों की है। हमने जब लोगों से बात किया तो होटल का पूरा व्यवसाय ख़त्म हो गया है और जितने भी होटल कर्मचारी हैं वो वापस लौट रहे हैं। जब हमने उनसे कहा कि पार्सल का काम तो शुरू है, तो वो बोले कि पार्सल से होटल नहीं चल सकता, इसलिए पूरे होटल बंद हो रहे हैं और उन्हें वापस अपने गांव लौटने की नौबत आ गई है। mumbai के धारावी में गारमेंट इंडस्ट्री है, जो अभी रमज़ान का महीना आया है, यहाँ पर त्योहारों का महीना आया है। ये समय सबसे ज़्यादा गारमेंट इंडस्ट्री में काम का समय था, अब वो पूरी तरह से ठप हो गया है और वहाँ से भी बहुत सारे mazdoor कामगार गांव की तरफ निकले हैं। उसी तरह से यहाँ mumbai के नज़दीक भिवंडी में, जहाँ पर हैंडलूम, अ, कपड़े बनाने की पूरी मिलें हैं, वो पूरी तरह से पिछले साल बंद हो गई थी lockdown की वजह से, और अब जाकर थोड़ा सा वो चालू होकर अपने रास्ते पर आई थी। लेकिन फिर ये कोरोना की भय से मज़दूरों में ऐसी दहशत पैदा हो गई है कि उन्हें किसी भी तरह का भरोसा नहीं और वो डर में है कि पिछले साल, अ, की तरह वो अटक जाएंगे, ट्रेनें बंद हो जाएंगी, उनको भूखे मरने के दिन आ जाएंगे। इसलिए वो किसी भी तरह का खतरा मोल नहीं लेना चाहते और वो भी गांव की तरफ निकल पड़े हैं। उसी तरह से धारावी में चमड़ा इंडस्ट्री है और भी जो इंडस्ट्री है वो भी बंद पड़ी हुई है। कुम्हारवाड़ा, जो mumbai में कुम्हारवाड़ा जहाँ पर मटकी और मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे, वो कुम्हारवाड़ा भी सुनसान हो गया है, वहाँ पर भी काम नहीं है। अभी लोग कुम्हारवाड़े से कोई वस्तु खरीदने के लिए तैयार नहीं है।
और जो होटलों में जो बर्तन जाते थे मिट्टी के, वो भी ऑर्डर अब बंद हो गए हैं। और उसके बाद प्लम्बर है, कड़िया, फिर कंस्ट्रक्शन वर्कर और अलग अलग इंडस्ट्री में mumbai में काम करने वाले कामगार हैं, उनमें बहुत बड़ी दहशत है और वो वापस जाने की कगार पर हैं। अभी तक करीब साढ़े तीन लाख लोग mumbai से वो अपने गांव की तरफ निकल गए हैं। ज़्यादातर यूपी, बिहार, बंगाल के लोग थे। और अभी हमने जब लोकमान्य तिलक टर्मिनल कुर्ला में विज़िट किया तो वहाँ पर सैकड़ों की संख्या में लोग ट्रेन मिलने का इंतज़ार कर रहे हैं और वो गांव में जाने की और है। mumbai में वेंटिलेटर की कमी है, ऑक्सीजन की कमी है, बेड की कमी है और कोविड नाइन्टीन के मरीज़ों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। इस हालात में लोग हैं। जो शहर भारत का आर्थिक राजधानी कहा जाता है, उस शहर में ऐसे हालात हैं। जो फिल्म इंडस्ट्री भी है mumbai की, वो mumbai की फिल्म इंडस्ट्री पर शूटिंग के लिए रोक लगा दी गई है और जो जितने भी सहायक कर्मचारी हैं, सहायक स्टाफ है, वो भी बेरोज़गार हो गए हैं। ये शहर सपनों का शहर कहा जाता है। ये बम्बई शहर जिसे आर्थिक राजधानी कहा जाता है, वो इस कगार पर है और वो अपने ही लोगों को, जिस जो लोग mumbai नगरी को जिन्होंने बनाया और जिनकी वजह से mumbai भारत की शान कहलाती है, वो लोगों को भी संभालने में नाकाम हुई। महाराष्ट्र की सरकार कह रही है, कोशिश कर रही है कि वो सबको समाहित करने की कोशिश करेगी, लेकिन उस पर किसी को भरोसा नहीं है और सब कामगार बाहर चलते जा रहे हैं। तो इस सब व्यवस्था के लिए क्या सरकार दोषी है, क्या जनता दोषी है, या ये व्यवस्था दोषी है, इसके बारे में आप अपने विचार ज़रूर रखिए। और ये वीडियो आपको कैसा लगा उसके बारे में कमेंट में ज़रूर लिखिए और आपके कोई सुझाव होंगे तो वो सुझाव भी ज़रूर दीजिए। तो देखते रहिए janta ka aaina.